इलेक्टोरल बॉन्ड की जानकारी देने से जुड़े केस में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई की याचिका पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया। एसबीआई ने कोर्ट से कहा, बॉन्ड से जुड़ी जानकारी देने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके लिए कुछ समय चाहिए। इस पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने पूछा, पिछली सुनवाई 15 फरवरी से अब तक 26 दिनों में आपने क्या किया? करीब 40 मिनट की सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की संविधान पीठ ने फैसला सुनाते हुए कहा कि एसबीआई 12 मार्च तक सारी जानकारी का खुलासा करे। इलेक्शन कमीशन सारी जानकारी को इकट्ठा कर 15 मार्च शाम 5 बजे तक वेबसाइट पर पब्लिश करे। कोर्ट ने यह भी कहा कि एसबीआई अपने चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का एफिडेविट फ़ाइल करे कि दिए गए आदेशों का पालन करेंगे। हम अभी कोई कंप्लेन नहीं लगा रहे हैं, लेकिन एसबीआई को नोटिस देते हैं कि अगर आज के आदेश का वक्त रहे पालन नहीं किया तो हम उसके खिलाफ लीगल एक्शन लेंगे।